नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में btsc anm counselling प्रक्रिया को लेकर सारे अपडेट्स जानेंगे। जैसे कि काउंसलिंग प्रक्रिया को लेकर डेट जो दिया गया था आप लोगों का, वो कब से आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया होने जा रही है, क्या कुछ आयोग की तरफ से निकल कर आ रही है, आप लोगों का फाइनली कट ऑफ मार्क क्या रहने वाले हैं, सेफ स्कोर जिससे आप लोगों का मेरिट बन सके, ये सारे कुछ हम इस वीडियो में आपको बताएँगे। साथ ही हम लोग result date को लेकर भी चर्चा करेंगे ये कब तक आपका रिजल्ट आ जाएँगे। तो और जैसे कि काउंसलिंग को लेकर बीटीएससी आयोग की तरफ से दिया भी गया है, तो वो सारे कुछ हम लोग इस वीडियो में जान लेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे आपको btsc anm और Bihar anm की रिगार्डिंग सारे अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं जो पेपर में जो आर्टिकल छपा गया आयोग की तरफ से, उसमें जानते हैं कि क्या कुछ डिटेल्स में आप लोगों के काउंसलिंग को लेकर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि बीटीएससी के द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा यह आर्टिकल छापा गया था पेपर में, जिसमें आप लोगों के काउंसलिंग की काउंसलिंग प्रक्रिया की डेट को लेकर इसमें दिया गया है, कब से आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया होने जा रही है, ये सारा कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएँगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एएनएम की काउंसलिंग अप्रैल मई में होंगे। तो अप्रैल में आप लोगों का जैसे कि आप फरवरी समाप्त ही होने वाले हैं, उसके बाद मार्च में आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएँगे, उसके बाद आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया अप्रैल में स्टार्ट होंगे। तो एक मंथ थोड़ा सा समय लगेगा। तो ये इसमें दिया गया है अप्रैल से मई तक आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया चलेंगे। और जैसे कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो भी वैकेंसियाँ हैं उन सारे वैकेंसियाँ को क्लियर कर रही है। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताए थे कि merit list या एक स्वास्थ्य विभाग का ही वैकेंसी था, उसका उसके रिगार्डिंग merit list या उसका जो फाइनल मेरिट होता है पदस्थापन के लेकर वो जारी कर दिया गया है। फॉर तेईस तेईस को ही उसका रिजल्ट प्रकाशित कर दिया गया था कि किस कैंडिडेट को कहाँ पर पोस्टेड किया गया है। तो निश्चित रूप से जितने भी स्वास्थ्य विभाग की वैकेंसियाँ हैं उन सारे वैकेंसियों को क्लियर कर रही है सरकार। तो अब आप लोगों का वैकेंसी और उसके बाद tutor एएनएम और कुछ बीटीएससी के पास ही कुछ वैकेंसियाँ बचे हुए हैं और जो स्वास्थ्य विभाग के पास वैकेंसियाँ हैं उन सारे वैकेंसियों को लगातार क्लियर कर रही है। तो बीटीएससी भी सारे वैकेंसी को बहुत जल्द क्लियर करेंगे। तो जैसे कि आ, इसमें दिया गया है कि अप्रैल में अप्रैल में इन्होंने बोला था कि हम काउंसलिंग की प्रक्रिया को पूरा करेंगे। तो काउंसलिंग अप्रैल में शुरू करेंगे तो थोड़ा सा पहले ये पहले का पेपर है, पहले ही जारी कर दिया गया था कि अप्रैल मई में हम काउंसलिंग की प्रक्रिया करेंगे। तो इसमें नंबर ऑफ फॉर्म की यदि बात करें तो उसमें ज़्यादा फॉर्म फिल हुए हैं। जैसे कि दस हज़ार सात सौ नौ पदों पर इस पर बहाली की प्रक्रिया हुई थी और इसके लिए एडवर्टाइजमेंट निकाला गया था इतने पदों के लिए। और इसमें जो हम फॉर्म करें नंबर ऑफ फॉर्म तो एक लाख प्लस फॉर्म फिल हुए हैं। तो इतने फॉर्म को वेरीफाई करना मार्क आधार पर है तो उसको अच्छे तरीके से वेरीफाई करने होते हैं, क्योंकि इससे पहले जो हम यदि बात करें, इससे पहले जैसे कि अमीन वाले बहाली जो हुए थे, तो अमीन वाले बहाली भी इसी तरह मार्क आधार पर ही हुआ था 2019 में। तो उसमें भी वेरीफाई किया गया था अच्छे तरीके से, लेकिन उसमें उसके बावजूद भी 200 प्लस कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो कि फर्जी है। तो उन सारे मुद्दों को ध्यान रखते हुए, उन सारों बातों पर ध्यान रखते हुए अब जो एजेंसियाँ इनकी जांच करेगी, आप लोगों की जो मार्कशीट वगैरह जो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए जाएंगे, उन सारे डॉक्यूमेंट्स को अच्छे तरीके से जांच करेंगे। इसमें थोड़ा सा समय लगेंगे और आप लोगों की रिजल्ट के कॉन्फाइंडिंग डेट क्या कुछ है, और जैसे कि हम हम उसके बारे में भी पता कर रहे हैं ऑफिशियली अनु अनऑफिशियली जो भी डेट, जो भी उसकी जो रिजल्ट आने की तिथि होंगे वो निश्चित रूप से हम आपको बताएंगे। तो आप चैनल के साथ बने रहे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.